आज लखनऊ हाई कोर्ट में बारह हज़ार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती की महत्वपूर्ण सुनवाई होनी थी और कोर्ट नंबर एक और कोर्ट नंबर दो में दो महत्वपूर्ण जो स्पेशल अपीलें थीं उनका आज सुनवाई होनी थी, जिससे संबंधित टीम द्वारा जानकारी आ गई है कि आज की सुनवाई में क्या हुआ है। वो सभी चीज़ें हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन अगर अभी तक आपने ऐसी ही अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसी ही अपडेट्स देखने के लिए टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उससे भी जुड़ जाइए। आप देख पा रहे हैं कि मोहित कुमार द्विवेदी जी की ये पोस्ट है जहां पर बताया गया है कि बाईस मार्च लखनऊ हाई कोर्ट में यानी कि शून्य जनपद की छह सौ तेरह जो मोहित कुमार द्विवेदी की थी वो कोर्ट नंबर दो में डेली कास्ट लिस्ट उन्नीस उनचास नंबर पर लगी थी, जहां पर इन्होंने बताया है कि जो फ्रेश केस हैं सोलह, एडिशनल तेईस, एप्लीकेशन अठारह और काज लिस्ट पचास थे। यहाँ पर इनके द्वारा बताया गया है कि मोहित कुमार द्विवेदी के जो केस में सुनवाई की अगर अपडेट की बात करें तो बताया गया है कि जो मेंशन करवाने की बात थी तो आज मेंशन नहीं करवाया गया। ये हुआ कि मेंशन करवाने से जज साहब एक महीने बाद की डेट देते हैं, इसलिए सुनवाई होगी, लेकिन केस का नंबर नहीं आया। यहाँ पर बताया गया है कि जो विपक्ष के अधिवक्ता थे उन्होंने केस को मेंशन करवा दिया है और लेकिन आज सुनवाई नहीं हुई और अगली तारीख पंद्रह अप्रैल की लगा दी गई है जज महोदय के माध्यम से। कुल मिलाकर आज सुनवाई बिल्कुल नहीं हुई। और यहाँ पर यह बता रहे हैं कि जो पंद्रह अप्रैल की डेट लगी वो इस कारण से लगी है कि जो विपक्ष के अधिवक्ता हैं उन्होंने केस मेंशन करवाया है और जज साहब जो केस मेंशन रहता है उनकी डेट एक महीने बाद लगा देते हैं, इसीलिए टीम के द्वारा आज मेंशन नहीं करवाया गया, ऐसा इनके द्वारा कहा जा रहा है। वहीं पर ब्रजेश यादव की अपील में बताया जा रहा है कि यहाँ पर जो केस था वो लगा हुआ था आज डेली का लिस्ट में ग्यारह नंबर पर और कोर्ट नंबर यहाँ पर एक में, जहाँ पर फ्रेश छब्बीस, एडिशनल चार और एप्लीकेशन अठारह और डेली कास्ट पच्चीस थे। लेकिन यहाँ पर भी वही चीज़ें बताई गई हैं कि केस ना मेंशन करवाया गया कई बार, लेकिन केस का नंबर नहीं आया और जिस कारण से ब्रजेश यादव की जो अपील थी उसकी भी सुनवाई नहीं हुई है। यहाँ पर यह भी बताया गया है कि जो दोनों स्पेशल अपील हैं उनकी सुनवाई के लिए अब आगे प्रयास किया जाएगा और जल्द से जल्द यहाँ पर सुनवाई करवाई जाएगी, पंद्रह अप्रैल से पहले करवाई जाएगी, ऐसा इनके द्वारा जानकारी दी गई है। कुल मिलाकर कहने की बात यह है कि आज दोनों केसों की सुनवाई नहीं हुई, नंबर नहीं आया, ना केस मेंशन हुआ, ना कुछ हुआ। अगर ऐसा ही रहा तो भर्ती प्रक्रिया बहुत ही यहाँ पर गलत खराब स्थिति कह सकते हैं, खराब स्थिति में आती जा रही है, क्योंकि अगर सुनवाई नहीं होगी तो भर्ती प्रक्रिया कभी भी पूर्ण नहीं हो पाएगी। बाकी जो बहुत सारे अभ्यर्थी लगातार कमेंट कर रहे थे कि क्या अपडेट है, तो आप अपडेट समझ गए होंगे क्या है। बाकी आगे जो अपडेट होगी हम आपके साथ शेयर करेंगे।